हेलो दोस्तों, welcome to back my channel. तो दोस्तों आज हम इस video में बात करेंगे कि jkssb द्वारा जो है रिवाइज जो है फाइनल आंसर की जो है निकाली गई है। तो क्या जो पहले वाली आंसर की थी या अभी वाली जो आंसर की है इसमें क्या फ़र्क है? तो दोस्तों यहाँ पे बता दें कि revise final, final answer key of the O M R based objective type written examination for the post of accountant finance, accountant assistant, finance department के जो अकाउंटेंट असिस्टेंट की जो आंसर की थी उनको रिवाइज निकाला गया है। UT cadre advertise by advertisement notification number 4 2020 under item number 106 held on six six March 2022, यानी कि 6 मार्च 2022 को जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उस टाइम जो एग्ज़ाम हुआ था उस टाइम उन्होंने क्या है आंसर की निकाले हुए थे, लेकिन कुछ जो है था उसमें कुछ बच्चों ने क्लेम किया था, तो कोई सेम आंसर हो गया या क्या कुछ भी, अ, डिसीजन हो सकता है। तो चलिए आगे video में बात करते हैं। यहाँ पे इन्होंने बताया है questions where the answer options are to be changed, यानी कि जो आपके क्वेश्चंस थे उनके जो आंसर चेंज किए हुए हैं। जो सेट ए था, सेट ए का जो 45 और 50, अ, क्वेश्चन था उसका जो है पहले आंसर था सी और वी, यानी कि अभी जो आंसर है उसका, अ, सी, बी और सी आंसर है। सेट we की बात करें तो 46 और 44 का आंसर था बी और सी। सेट सी की बात करें 49 और 48 का आंसर था बी और सी। फोर, अ, सेट डी की बात करें 45 और 58 का आंसर था बी और सी, यानी कि जो पहले वाला जो आंसर था उसका सी और बी था। तो अब दोबारा से उसका जो आंसर को जो है डिक्लेयर किया गया है इनके द्वारा। अब नेक्स्ट बात करते हैं questions where two answering options are correct. अब उन क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं जहां पर दो दो ऑप्शंस दो थे एक क्वेश्चन के थे। यहाँ पे अगर सेट ए की बात करें, यहाँ पे तीन क्वेश्चंस थे आपके। फर्स्ट क्वेश्चन था और ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन था और फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन था। सेट ए की अगर बात करें उसमें आंसर ए और डी था फर्स्ट क्वेश्चन का, और ट्वेंटी सिक्स्थ जो क्वेश्चन था उसका सी और डी था, और जो फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है उसका ए और बी है। यानी कि जो पिछला जो इसका आंसर था वो था ए डी वी। अब सेट we की बात करें तो सेम इसी तरह जो है आपके आंसर जो है चेंज हुए हैं। अगर नीचे बात करें क्वेश्चंस नलिफाइड आर, यानी कि सेट ए और set B, set C, set D, मतलब चारों सेट का जो है कुछ क्वेश्चन जो है नलिफाइड भी किए गए हैं। अ, जो सेट ए का जो, अ, forty, अ, to, forty second question था जो, अ, और थर्टी नाइन क्वेश्चन था उसका जो पहले आंसर था डी और सी था, और उनको जो है अब नलिफाइड किया गया है। सेट बी का जो था 38 और 34 का जो आंसर था डी और सी था, अब उनको भी नलिफाइड किया गया। सेट सी की बात करें, सेट सी का जो है प्रीवियस आंसर था डी और सी, रिवाइज जो आंसर आया उसका नलिफाइड किया गया दोनों को। अब सेट डी की बात करें, 41 और 57 जो आंसर था सेट 41 और 57 जो क्वेश्चन था उसका जो प्रीवियस आंसर था डी और सी था, अब उनको दोबारा से नलिफाइड किया गया है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं video आपको समझ आ गई। अगर कुछ समझ नहीं आया होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपको फिर से दोबारा रिपीट कर दूंगा।
तो यहाँ पे उन्होंने बताया है कि the revised answer key is final and no further claim in this regard shall be entertained. यानी कि जो आपने क्लेम किया था, जो स्टूडेंट्स ने क्लेम किया था कि जो आंसर है कुछ सेम था, जो भी आपका डाउट था आपने क्लेम किया था, जो आप अब तक जो हो गया है वो हो गया है। अब इसके बाद कोई भी आपका जो क्लेम है वो एंटरटेन नहीं किया जाएगा इन फ्यूचर। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe जरूर करें। Thank you for watching the video.